नमस्कार दोस्तों, Food Rewind में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जब घर में हमारे कभी सब्जी खत्म हो जाते हैं तो आप ये सब्जी ट्राई कर सकते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं प्याज और बेसन की सब्जी। बहुत ही स्वादिष्ट बनके ये तैयार होता है और इसे बनाना भी बहुत ही इजी है। तो प्याज बेसन बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे 3 मीडियम साइज के प्याज, जिसे हमने स्लाइस में काट के रखा है। 2 टमाटर रफली हमने चॉप करके रखा हुआ है। 2 चम्मच भर के हम बेसन लेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। नमक लेंगे आप अपने स्वाद अनुसार। 1/4 चम्मच jeera powder, 1/4 चम्मच haldi powder और लेंगे हम 1/3 चम्मच dhaniya powder. तो फ्रेंड्स, चलिए हम ये जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पैन में डालेंगे तेल। तो यहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं 2 चम्मच सरसों का तेल। आप चाहे तो वेजिटेबल ऑयल में भी बना सकते हैं। तेल को हम थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे पहले। फ्रेंड्स, रेसिपी देखिए, अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने दोस्तों में भी मेरे रेसिपी को शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नई नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों के पास आ जाए। जब तेल हमारा गर्म हो जाए सबसे पहले हम डालेंगे प्याज। आप चाहे तो यहाँ पे हरी मिर्च भी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना तीखा आपको पसंद है। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई नहीं करना है, बस हमें 3 से 4 मिनट बस सौते कर लेना है। प्याज को हम थोड़ा सा हार्ड रखेंगे, मतलब कच्चा रखेंगे। प्याज को हम जल्दी सॉफ्ट हो जाने के लिए नमक भी अभी ऐड कर देंगे। अच्छे से मिला लेंगे एक बार। 2 मिनट हो गए प्याज को भूनते हुए, 2 मिनट और हम इसे हाई फ्लेम में भूनेंगे। यकीन मानिए ये रेसिपी एक बार मेरे पे टेस्ट करके बनाइएगा और कैसा बना आपका ये प्याज बेसन की सब्जी आप मुझे नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बहुत ही अच्छा लगेगा आपको ये रोटी पराठे के साथ खाने में।
कुछ देर और हम इसे भुनेंगे। आप देख सकते हैं प्याज अभी भी हमारा कच्चा है, हमें यहाँ तक ही भूनना था, इससे ज़्यादा हम प्याज को और फ्राई नहीं करेंगे। तो अभी हम इसमें ऐड कर देते हैं कटे हुए टमाटर। टमाटर अच्छे से मिलाते हुए हम 2 मिनट भुनेंगे। पैन को कवर कर देंगे हम 2 मिनट के लिए, जिससे टमाटर और प्याज हमारा जल्दी सॉफ्ट हो जाए। चेक कर लेंगे एक बार। टमाटर हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। अब हम यहाँ पे बाकी जो ड्राई मसाले हैं वो ऐड करते हैं। धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, haldi powder और jeera powder. सभी ड्राई मसाले डालने के बाद हम अच्छे से मिलाते हुए 1 मिनट भूनेंगे। टमाटर को हम बिल्कुल माहिन नहीं करेंगे, थोड़ा सा प्याज के साथ हम साबुत रखेंगे। अच्छे से मसाले को हमें भूनना है। देखिए, जब मसाले हमारा अच्छे से भून जाएगा तभी हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। तो 2 मिनट हम अच्छे से चला लेते हैं। अब हम ये जो 2 चम्मच बेसन है 2 बारी में ऐड करेंगे, एक बारी में हम नहीं डालेंगे इसमें। तो अच्छे से हम मिलाते हुए भूनेंगे। एक बारी में डालेंगे तो बेसन हमारा गुठलियाँ पड़ सकते हैं, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करेंगे। अच्छे से जब मिल जाए तो बाकी जो बेसन है इसे डालने के बाद अच्छे से फिर से मिलाएंगे। अच्छे से हम बेसन डालने के बाद मिलाएंगे।
और गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो करके पैन को कवर कर देंगे 2 मिनट के लिए। बीच में एक बार हम चेक भी कर लेंगे जिससे सब्जी नीचे हमारे ना चिपके। 2 मिनट बाद चेक कर लेंगे हम, अच्छे से एक बार मिला लेंगे। इस पे हम डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे से मिला लेंगे हम। गैस का फ्लेम हाई कर देते हैं। हाई फ्लेम में इसे हम और 30 सेकेंड के लिए भूनेंगे। बन गया, बस कुछ सेकेंड और। आप चाहे तो ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाले ऐड कर सकते हैं। बन गया हमारा प्याज और बेसन की बहुत ही टेस्टी सब्जी। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और एक प्लेट में हम इसे सर्व कर लेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, हमारे बेसन और प्याज की सब्जी बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी है। जब आप बनाएंगे तब आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मेरे रेसिपी कैसा लगा आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।
तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको आज का वीडियो मेरा पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मेरे नीचे दिए गए मेरे चैनल के लोगों में आप क्लिक कर सकते हैं और लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए आप बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन आ जाए। और मेरे चैनल के दूसरा वीडियो देखने के लिए आप अपने राइट में क्लिक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, नए वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।